नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए Jharkhand के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सुखाड़ग्रस्त प्रखंड के किसानों को मिलेगा पैसा, करना होगा आवेदन। हेमंत सोरेन सरकार के तीन साल पूरा होने पर Jharkhand सरकार सुखाड़ग्रस्त प्रखंड के किसानों को पैंतीस सौ रुपये के हिसाब से सहायता मिलेगी। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने बताया है कि पात्र किसान इसके लिए आवेदन कर ले। बता दें, राज्य के कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने शनिवार को नेपाल हाउस सचिवालय में कृषि, पशुपालन, मत्स्य पालन और गव्य विकास विभाग की समीक्षा बैठक की। इस बैठक में विभागीय सचिव और सभी निदेशालयों के निदेशक शामिल हुए, जबकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से सभी जिलों के डीसी और कृषि पदाधिकारियों ने भी इसमें हिस्सेदारी की। समीक्षा बैठक के बाद कृषि मंत्री ने प्रेस कॉन्फ्रेंस कर कहा है कि राज्य के 22 जिलों के 226 सुखाड़ग्रस्त प्रखंड के किसान सुखाड़ राहत के लिए अपने नज़दीकी सीएससी या प्रज्ञा केंद्र पर जाकर एक रुपये का टोकन कटाकर 30 नवंबर तक आवेदन करें। इस आवेदन पर लॉगिन कर किसान आवेदन करें। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि राज्य की हेमंत सरकार ने तीन साल पूरा होने पर 29 दिसंबर को राज्य के सुखाड़ग्रस्त 226 प्रखंडों के 30 लाख किसानों को पैंतीस सौ रुपये की राहत देने की योजना है। Jharkhand में नौकरी के लिए करें आवेदन। Jharkhand में नौकरी पाने का सुनहरा मौका सामने आया है। बता दें, Jharkhand कर्मचारी चयन आयोग जेएसएससी ने Jharkhand डिप्लोमा स्तर संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा के जरिए नियमित वैकेंसी निकाले हैं। इसके लिए 12 दिसंबर को ऑनलाइन आवेदन लिया जाएगा। इसकी मियाद 11 जनवरी 2023 को मध्यरात्रि तक रहेगी। बता दें, आवेदन देने की अर्हता क्या होगी, इसके जानने के लिए अभ्यर्थी J S S C dot N I C dot in की साइट पर चेक कर सकते हैं। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा की अर्हता पूरी करने वाले अभ्यर्थी ऑनलाइन आवेदन दे सकते हैं। 25 लाख बच्चों को अब तक नहीं मिली स्कूल किट की राशि। Jharkhand के 25 लाख स्कूली छात्र छात्राओं को अब तक स्कूल किट की राशि नहीं मिल सकी है। राज्य के पैंतीस हजार चार सौ तीस स्कूलों के सैंतीस लाख अठहत्तर हजार एक सौ पैंसठ छात्र छात्राओं को स्कूल किट की राशि दी जानी है। बावजूद इसके लिए अब तक बारह लाख तिहत्तर हज़ार दो सौ चौरासी छात्र छात्राओं को स्कूल किट का लाभ मिल सका है। यह राशि पंद्रह नवंबर तक ही सभी छात्र छात्राओं को उपलब्ध करा देना था। बता दें, dumka में संतानवे फीसदी और पश्चिमी सिंहभूम में चौरानवे फीसदी के साथ स्कूल किट का लाभ देने वाला अव्वल रहा है। वहीं लोहरदगा एक प्रतिशत व गढ़वा सिमडेगा दो दो प्रतिशत के साथ सबसे पिछड़ा हुआ साबित हुआ है। आलम यह है कि नौ जिले ऐसे हैं जहां बारह फीसदी से भी कम छात्र छात्राओं को स्कूल किट की राशि मिली है, जबकि पाँच जिले हैं जहां सोलह से पच्चीस फीसदी छात्र स्कूल किट की राशि से लाभान्वित हुए हैं।
बिजली विभाग ने राज्य के उनचास सौ तैंतालीस जगहों में मारा छापा। Jharkhand राज्य में बिजली चोरी करने वालों की अब खैर नहीं है। Jharkhand ऊर्जा विकास निगम लिमिटेड की ओर से ऐसे बिजली चोरों पर छापेमारी कर कार्रवाई की जा रही है। ऐसे चिन्हित प्रतिष्ठानों पर न केवल छापेमारी की जा रही है, बल्कि उन पर संबंधित थाने में भारतीय विद्युत अधिनियम 2003 के तहत एफआईआर भी तत्काल की जा रही है। निगम की ओर से इस तरह की कार्रवाई के बाद से राज्य भर में हड़कंप मचा हुआ है। निगम से मिली जानकारी के अनुसार पूरे राज्य में 23 नवंबर को एक दिवसीय छापेमारी अभियान चलाया गया, जिसमें ग्यारह सौ सैंतीस लोगों पर एफआईआर दर्ज किया गया है। Ranchi के हरमू बाजार में खुला वर्निंग हॉस्पिटल। हरमू बाजार में अत्याधुनिक सुविधाओं से लैंस वर्निंग हॉस्पिटल का शुभारंभ स्वास्थ्य मंत्री बन्ना गुप्ता ने किया है। यहाँ एक दिसंबर से सेवा शुरू होगी। बन्ना गुप्ता ने कहा है कि अस्पताल में बेहतर स्वास्थ्य सेवाएँ मौजूद हैं, इसलिए उम्मीद है कि यहाँ गरीब और सामान्य लोगों को बेहतर चिकित्सा सुविधा मिलेगी। यह अस्पताल लोगों को सस्ते दर में इलाज मुहैया कराकर अन्य निजी अस्पताल के बीच मिसाल बनेगा। राजभवन में किसान और मजदूर संगठनों ने की सभा। राजधानी Ranchi में किसान संघर्ष समन्वय समिति एवं श्रमिक संगठनों की ओर से मोर्चा निकाला गया। यह मोर्चा किसान आंदोलन के एक वर्ष पूरा होने और विभिन्न मांगों को कानून का रूप देने के लिए निकाला गया। जिला स्कूल से यह मोर्चा निकला जो राजभवन में जाकर सभा के रूप में तब्दील हो गया। मोर्चा और सभा की अध्यक्षता अखिल भारतीय किसान सभा के महासचिव महेंद्र पाठक ने किया। सभा को पूर्व सांसद Bhubaneswar Prasad Mehta, agriculture workers union के संयुक्त सचिव विक्रम सिंह, अखिल भारतीय किसान सभा के कामरेड पी के पांडे आदि कई लोगों ने संबोधित भी किया है। Ranchi एक्सपो उत्सव में healthy baby and mom show. Jharkhand की राजधानी Ranchi के मोराबादी मैदान में चल रहे पाँच दिवसीय एक्सपो उत्सव 2022 में शनिवार को लोगों की भीड़ उमड़ पड़ी। स्कूली बच्चों को भी एक्सपो का भ्रमण करवाया गया। इस दौरान बच्चों ने यहाँ अम्यूजमेंट पार्क में फनगोला का आनंद लिया। सुबह में डीएवी नंदराज स्कूल के बच्चे यहाँ पहुँचे। उन्होंने एक्सपो के बारे में विस्तार से जानकारी दी गई। एक्सपो में हर दिन कुछ न कुछ इवेंट हो रहे हैं। एक्सपो ट्रेजर हंट उनमें से एक रहा है। टीम राइडर्स ने एक्सपो ट्रेजर हंट का खिताब अपने नाम किया। बता दें, शनिवार को healthy baby and mom show का भी आयोजन किया गया। इसमें कोमल अरोड़ा ने बेस्ट मॉम का खिताब जीता है। तीन श्रेणी में आयोजित हेल्दी बेबी शो में जीरो से एक वर्ष के आयु वर्ग में हृदय अग्रवाल ने प्रथम, वहीं वेदांश ने द्वितीय और रेयांश सेनगुप्त ने तीसरा स्थान हासिल किया है।
सुखाड़ राहत के लिए चालीस रुपया सरकार देगी कृषि मंत्री। Jharkhand के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन और राज्य सरकार सुखाड़ प्रभावित किसानों को लेकर काफ़ी संवेदनशील है। किसानों के चेहरे पर मुस्कान आए, इसके लिए हम सभी को प्रयास करने होंगे। मुख्यमंत्री सुखाड़ राहत योजना के लिए अब सीएससी को चालीस रुपया नहीं देना होगा, सरकार इसका भुगतान करेगी। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने नेपाल हाउस स्थित एनआईसी सभागार में उपायुक्त और जिला कृषि पदाधिकारियों से वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से हुई विभागीय समीक्षा के दौरान ये बातें कही है। कृषि मंत्री बादल पत्रलेख ने कहा है कि अब किसानों को सुखाड़ राहत योजना के लाभ के लिए आवेदन को लेकर चालीस रुपये का शुल्क सीएससी या प्रज्ञा केंद्र को नहीं देना होगा। इस राशि का भुगतान राज्य सरकार करेगी। Jharkhand के सीएम के प्रधान सचिव ने सचिवालय में दिलाई शपथ। संविधान दिवस के अवसर पर Ranchi के कांके रोड, Ranchi स्थित मुख्यमंत्री सचिवालय में अधिकारियों एवं कर्मचारियों को भारत के संविधान के प्रति समर्पित रहने, मूल कर्तव्यों का निष्ठापूर्वक अनुपालन करने तथा संवैधानिक आदर्शों के प्रति आदर करने की शपथ दिलाई गई। मुख्यमंत्री के प्रधान सचिव राजीव अरुण एक्का ने संविधान की प्रस्तावना की शपथ सभी अधिकारियों एवं कर्मचारियों को दिलाई। इस अवसर पर प्रधान आपत सचिव रामदेव शर्मा, आपत सचिव रामदेव प्रसाद सहित सभी कर्मचारी उपस्थित थे। नक्सल मुक्त होगा Jharkhand. Jharkhand के नक्सल प्रभावित इलाके में रह रहे लोगों को अब सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मिलने लगा है। उन्हें स्वास्थ्य एवं शिक्षा भी मिल रही है। अन्य कल्याणकारी योजनाओं का भी लाभ मिलने लगा है। चार दशक पहले इन इलाकों में कोई आधारभूत संरचना नहीं थी, लेकिन सरकार ने कई विकास कार्य किए हैं, जिसका लाभ यहाँ के लोगों को मिलने लगा है। ये बातें सीआरपीएफ के Jharkhand रेंज के आईजी अमित कुमार ने शनिवार को कही। उन्होंने कहा है कि नक्सल प्रभावित जिन इलाकों में सुरक्षा बलों के लिए कैंप की स्थापना की गई, उन इलाकों में विकास काम में भी तेजी आई है। सड़कें बनी, बिजली की सप्लाई वहां शुरू हुई, लोगों ने खुद को सुरक्षित महसूस किया। वहीं व्यावसायिक गतिविधियां भी शुरू हो गई है। धीरे धीरे स्थिति सामान्य की ओर बढ़ने लगी है। पंकज मिश्रा की जमानत याचिका खारिज। Jharkhand के cm Hemant सोरेन के विधायक प्रतिनिधि पंकज मिश्रा की जमानत याचिका खारिज हो गई है। ईडी की अदालत ने शनिवार को इनकी जमानत याचिका खारिज कर दी है। अवैध खनन से जुड़ी मनी लॉन्ड्रिंग मामले में आरोपित पंकज मिश्रा की ओर से अदालत में जमानत याचिका खारिज कर दी गई। दोनों पक्षों की ओर से जमानत पर सुनवाई पूरी होने के बाद अदालत ने पिछले दिनों फैसला सुरक्षित रख लिया था। बता दें, पंकज मिश्रा को उन्नीस जुलाई को प्रवर्तन निदेशालय ने मनी लॉन्ड्रिंग मामले में गिरफ्तार किया था। लातेहार के नेतरहाट आवासीय विद्यालय में दिलाई गई शपथ। Jharkhand के लातेहार जिले के महुआ डांड प्रखंड में संविधान दिवस के अवसर पर संत जेवियर्स कॉलेज के राजनीति विज्ञान विभाग द्वारा कार्यक्रम का आयोजित किया गया। इस मौके पर नेतरहाट आवासीय विद्यालय के राजनीति विज्ञान विभाग द्वारा भी संविधान दिवस मनाया गया।
यहाँ मंच का संचालन विभागाध्यक्ष मुकेश कुमार ने किया। इस मौके पर संविधान की प्रस्तावना की शपथ दिलाई गई। बता दें, लातेहार जिला के महुआ डांड प्रखंड में संविधान दिवस के अवसर पर संत जेवियर्स कॉलेज के राजनीतिक विज्ञान विभाग के द्वारा कार्यक्रम का आयोजन किया गया था। पीएम नरेंद्र मोदी के भाई प्रहलाद मोदी पहुंचे देवघर। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के भाई प्रहलाद मोदी शनिवार को सपरिवार देवघर के बाबा मंदिर पहुंचे। उन्होंने बाबा बैद्यनाथ की आराधना कर देश की उन्नति की कामना की। मंदिर पहुंचने पर श्री मोदी को सबसे पहले प्रशासनिक भवन लाया गया, जहां तीर्थ पुरोहित गौरीशंकर नरौनेन समेत अन्य पुरोहितों ने प्रहलाद मोदी समेत उनके परिवार के सदस्यों को मंत्रोच्चारण कर विधिवत बाबा बैद्यनाथ का संकल्प करवाया। उसके बाद उन्हें बाबा मंदिर के गर्भगृह में प्रवेश कराया गया और उन्होंने बाबा का दर्शन किया। कोडरमा में बालिका वधू बनने से बची सातवीं की छात्रा। कोडरमा जिले के कोडरमा थाना क्षेत्र में शनिवार को एक 12 वर्षीय नाबालिग लड़की बालिका वधू बनने से बच गई है। परिवार वालों ने सातवीं कक्षा में पढ़ने वाली बिटिया की शादी कराने की पूरी तैयारी कर रखी थी, पर ऐन मौके पर चाइल्ड लाइन को मिली सूचना के बाद पुलिस प्रशासन व चाइल्ड लाइन की टीम ने बाल विवाह होने से रोक दिया है। आपको बता दें कि बालिका की सहेली व सगे संबंधियों में से किसी ने चाइल्ड लाइन को फोन कर इसकी जानकारी दी थी। इसके बाद इस मामले में एक्शन लिया गया। फिलहाल बच्ची चाइल्ड लाइन के संरक्षण में है। सरकारी शिक्षक स्कूल से बाहर हाजिरी बनाए तो माने जाएंगे अनुपस्थित। Jharkhand सरकार यह सुनिश्चित करने जा रही है कि सरकारी स्कूलों में निर्धारित समय तक न केवल बच्चे बल्कि शिक्षक भी उपस्थित रहे। समय पर शिक्षक और बच्चे स्कूल आए और समय पर ही स्कूलों में छुट्टी हो। इसे लेकर शिक्षकों को न केवल ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर उपस्थिति बनाना अनिवार्य होगा, बल्कि उन्हें स्कूल में जाकर ही उपस्थिति बनाना होगा। अपने घर से या स्कूल से बाहर किसी जगह से उपस्थिति बनाने पर शिक्षक अनुपस्थिति पाए जाएंगे। इसके लिए स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग ने ई विद्यावाहिनी पोर्टल पर पहली बार जियो फेंसिंग सिस्टम को जोड़ा है। सभी सरकारी स्कूलों की जियो फेंसिंग की गई है, जिसके तहत स्कूल के 50 या 100 मीटर की दूरी तक ही शिक्षक ई विद्यावाहिनी पर अपनी उपस्थिति बना सकेंगे। इससे बाहर उपस्थिति बनाने पर सिस्टम उसे नहीं लेगा। इसे एक जनवरी से लागू किया जाएगा। Jharkhand के निजी नर्सिंग संस्थानों में जेसीईसीईबी से नामांकन अनिवार्य। Jharkhand के सरकारी निजी नर्सिंग संस्थानों के साथ साथ इस साल से सभी निजी नर्सिंग संस्थानों में भी नामांकन Jharkhand संयुक्त प्रवेश प्रतियोगिता परीक्षा पार्षद के माध्यम से अनिवार्य कर दिया गया है। Jharkhand सरकार ने इसे अनिवार्य करते हुए जेसीईसीईबी द्वारा आयोजित प्रवेश परीक्षा तथा काउंसलिंग के माध्यम से नामांकन नहीं लेने वाले संस्थानों का निबंधन भी रद्द करने का निर्णय लिया है। इस क्रम में स्वास्थ्य विभाग ने वैसे नर्सिंग संस्थानों को नोटिस भेजा है जिन्होंने काउंसलिंग के लिए अभी तक विभाग को अपनी सीटें उपलब्ध नहीं कराई है।
रामेश्वर उरांव ने केंद्र सरकार से की मांग। केंद्रीय बजट पेश किए जाने के पूर्व राज्यों के वित्त मंत्री और सचिवों की बैठक में शुक्रवार को Jharkhand के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने अगले पाँच वर्षों तक जीएसटी क्षतिपूर्ति को जारी रखने की मांग की है। उन्होंने कहा है कि जीएसटी क्षतिपूर्ति बंद होने से राज्य को हर वर्ष लगभग पैंतालीस सौ करोड़ रुपए का नुकसान होने की उम्मीद है। उन्होंने इसी आधार पर क्षतिपूर्ति अवधि को बढ़ाने की मांग की। उरांव ने एक बार फिर केंद्रीय कोयला कंपनियों पर राज्य सरकार के बकाये की राशि का हवाला देते हुए इसके भुगतान की मांग भी की गई है। Jharkhand में चुपके चुपके क्षेत्रीय परिवहन प्राधिकार का गठन। परिवहन विभाग में क्षेत्रीय और राज्य स्तरीय परिवहन प्राधिकार का गठन हुआ है, जिसमें गैर सरकारी सदस्यों का मनोनयन किया गया है। इन सदस्यों में सभी Jharkhand मुक्ति मोर्चा के सदस्य हैं, जबकि कांग्रेस और राजद के किसी सदस्य को कमेटी में मौका नहीं दिया गया। प्राधिकार में सभी ग्यारह गैर सरकारी सदस्यों का मनोनयन परिवहन मंत्री चंपई सोरेन के निर्देश पर हुआ है। यह इतने गुप्त तरीके से चुपके चुपके हुआ कि सूचना सार्वजनिक होने में लगभग एक सप्ताह का समय लग गया। मनोनीत ग्यारह सदस्यों में दो झामुमो के जिला अध्यक्ष हैं, जबकि शेष सदस्य या तो सक्रिय कार्यकर्ता हैं या फिर केंद्रीय समिति के सदस्य। प्राधिकार में इन सदस्यों की नियुक्ति अगले तीन वर्षों के लिए की गई है। Jharkhand में फाइलेरिया के इक्यावन हज़ार से अधिक लोग। Jharkhand में फाइलेरिया बीमारी से लोग परेशान हैं। राज्य में इक्यावन हज़ार लोग फाइलेरिया से ग्रसित हैं। इसमें सबसे अधिक मरीज देवघर में हैं। Jharkhand vector borne disease malaria को काबू करने में इस साल सफल रहा है, लेकिन क्यूलेक्स मच्छर के काटने से होने वाली बीमारी फाइलेरिया बढ़ गया है। फाइलेरिया संक्रमित व्यक्ति का पाँव हाथी जैसा फूल जाता है, इससे हाथी पाँव भी कहते हैं। राज्य में फाइलेरिया ग्रस्त लोगों की संख्या इक्यावन हज़ार से अधिक है। बता दें, देवघर ऐसा जिला है जहां छः हज़ार से ज़्यादा लोग फाइलेरिया से ग्रसित हैं। हजारीबाग में मिड डे मील में सड़ा अंडा का मामला। Jharkhand के हजारीबाग जिले के केरेडारी कन्या मध्य विद्यालय में बच्चों को एमडीएम में घटिया भोजन एवं सड़ा हुआ अंडा देने के मामले में जिला शिक्षा अधीक्षक संतोष कुमार गुप्ता शनिवार को जांच करने विद्यालय पहुंचे। इस क्रम में जिला शिक्षा अधीक्षक ने एमडीएम का मुआयना किया। इसके साथ ही शुक्रवार को बच्चों को घटिया भोजन एवं सड़ा अंडा देने को लेकर बच्चों से पूछताछ की। बच्चों ने विद्यालय प्रबंधन के द्वारा एमडीएम में घटिया भोजन एवं सड़ा अंडा देने की बात कही। उन्होंने शिकायत की कि मेन्यू के अनुसार उन्हें मध्याह्न भोजन भी नहीं दिया जाता। इस मामले में डीएससी ने बीईओ को कार्रवाई का निर्देश दिया है। धन्यवाद।